हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम Mailbox Database Copies को कैसे Configure करते हैं। तो Mailbox Database Copies हमारे Mailbox databases की कॉपीज होती हैं जो हम मल्टीपल servers के ऊपर रख सकते हैं और इन केस अगर एक server हमारा फेल हो जाए तो दूसरे server पे रखी हुई कॉपी अपने आप अप हो जाती है और हमारे यूजर्स के लिए ये प्रोसेस ट्रांसपेरेंट रहता है और उन्हें ये आइडिया भी नहीं लगता कि जिस Mailbox server के ऊपर उनके Mailbox रखे हुए थे वो इस समय डाउन है और उनको Database Availability Group का कोई दूसरा server सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। तो इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए चलिए चलते हैं अपने exchange server के ऊपर। तो देखिए मैं उसी server के ऊपर आ गया जिसमें हमने लास्ट वीडियोस में DAG create किया था, उसके ऊपर आईपी एड्रेस असाइन किया था और फिर कुछ servers को उस DAG का मेंबर बनाया था। तो यहाँ पहुँचने के बाद मैं ऑर्गेनाइजेशन configuration में Mailbox में Database Availability Group के साथ वाली ऑप्शन डेटाबेस मैनेजमेंट को क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे जितने भी एग्जिस्टिंग Mailbox databases हैं वो आपको दिखाई दे रहे हैं। तो आपके एनवायरनमेंट में जितने भी Mailbox databases होंगे वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। हम इसमें से किसी भी एक डेटाबेस को सिलेक्ट करते हैं। मान लीजिए हम सिलेक्ट करते हैं डेटाबेस वन को और इसे राइट क्लिक करते हैं। तो देखिए इसे राइट क्लिक करने के बाद जब हम DAG create कर लेते हैं तो एक नई ऑप्शन आ जाती है जो है Add Mailbox Database Copy. हम इसे सिलेक्ट करते हैं तो एक विजार्ड जो आपको ये बता रहा है कि Mailbox डेटाबेस नेम db1 है और जिस server के ऊपर इसकी कॉपी इस टाइम रखी हुई है वो है server वन। तो अगर आप कोई दूसरा server ऐड करवाना चाहते हैं तो आप ब्राउज बटन को क्लिक कीजिए और उसके बाद आपको यहाँ पे उन servers की लिस्ट दिखेगी। Mailbox server रोल इंस्टॉल्ड है। तो हमारे एनवायरनमेंट में अब एक ही ऐसा और server है जिसके ऊपर Mailbox server रोल इंस्टॉल्ड है, वो है server टू, और server वन के ऊपर पहले से ही db1 नाम के डेटाबेस की कॉपी रखी हुई है। तो हम इसी के ऊपर इस कॉपी को रखते हैं, ओके को प्रेस करते हैं और यहाँ पे देखिए इसका एक्टिवेशन प्रेफरेंस नंबर टू है, यानी कि बाय डिफॉल्ट जो एक्टिव डेटाबेस रहेगा वो server वन वाला ही रहेगा और server टू तभी काम करेगा जब server वन फेल हो जाएगा। तो यहाँ पे हम ऐड बटन को क्लिक कर देते हैं। तो देखिए ये Mailbox डेटाबेस की कॉपी create करने की कोशिश कर रहा है और देखिए कमांड हमारी सक्सेसफुली कंप्लीट हो गई है। हम फिनिश बटन को क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे हमारे पास डेटाबेस कॉपीज में db1 नाम के डेटाबेस की दो कॉपीज आ गई हैं, एक server वन के ऊपर और एक server टू के ऊपर। db1 डेटाबेस की कॉपी जो server वन के ऊपर रखी हुई है वो माउंटेड है, यानी कि इस समय अप है और उसका एक्टिवेशन प्रेफरेंस वन है, जबकि दूसरी कॉपी अभी माउंटेड नहीं है लेकिन वो हेल्दी स्टेट में है और ज़रूरत पड़ने पे अगर एक्टिवेशन प्रेफरेंस वन वाला server डाउन हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली अप हो जाएगी। तो इस वीडियो में हमने डेटाबेस कॉपीज को create करना सीखा। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.